जैसरी महाकाल दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे यूटूब चैनल न्यूजों में तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं दुरलब कशब गैंग के द्वारा सहनवाज खान को दी गई धमकी के बारे में इससे पहले अगर आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए तो दोस्तो सहानवाज घान जो के केकेसी गैंग से तालुक रखता है वो दुरलब कशब गैंग का दुस्मन है और दुरलब कशब गैंग उसे आई दिन धंकिया देती रहती है और धंकियाई नहीं देती बलकि दुरलब कश्चप गैंग ने केकेसी गैंग के उपपर कैई बार हमले भी किये हैं जिनमें दुरलब गैंग के सदस्च गिरत्तार दीवे हैं और उदर केकेसी गैंग के सदस्चों को नुकसान भी पहुंचा है दोस्तो दुरलब कश्चप की पुन्न तिथी पर दुरलब गैंग के एक सदस्च ने के किसी गैंग को धमकी देते हुए एक स्टोरी पोस्ट की है दोस्तो इस्टोरी में लिखा है मुख्य आरोपी साधा भेला पर हुआ बलेड कांड पहला खौप से कूद कर मर गया जिसका नाम ता सिराज जिसने की दुरलब कश्चप को गैंग वार में चाको मारे थे दूसरे पर चाको से हुआ वार कुनाल डॉरी मौन ने सर्फराज खान को 22 चाको मारे थे तीसरे पर हुआ बलेड कांड जिसकी न्यूज मैंने कल की वीडियो में दे दी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं आप जाके देख सकते हैं धमकी देते हुए लिखा है अभी तो इंतजार करो सिर्फ सुरुवात है अभी तो सिर्फ तीन हमले हुए हैं कुछ लोगों का मरना अभी भी बाकी है कैई लोग मरेंगे तो कैई लोगों में चाको फसेंगे और रही हमारे भाई दुरलब कश्चप की बात तो वो हमारे टीम में हमेशा जिन्द रहेंगे आगे लिखा है और सुन लो रे हिलावाडी के भड़ो इंतजार करो सबका नंबर आएगा जै महाकाल कुछ ये बाते लिखी हैं स्टोरी में जो कि सहनवाज और उसकी केकेसी गैंग को पूरी तरह दमकी दे रहे हैं इन स्टोरीयों को देखकर अब ऐसा लगता है कि अब दुरलब कश्चप गैंग बिल्कुल भी खौप में नहीं है दुरलब गैंग अब और भी मजबूत होती जा रही है दोस्तो इन दमकीयों को देखकर आपक क्या विचार है कमेंट में जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम